ड्राइवर की कोई बात नहीं, ड्राइवर बस खाली तेल के असर डाल सकता, ऐसा ना ड्राइवर बैठ के सील काटेगा इसकी। अस्सी बीघे ज़मीन जोतने में भाई यहाँ से फिल्टर जो है लीक हो गए ट्रैक्टर के, और ये वाली सील कट गई। अब सील कैसे कटी? राम राम भाइयों भाइयों आज की वीडियो जो है Massey 241 है वैसे तो, जिसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ, पर टॉपिक थोड़ा सा अलग है। टॉपिक भाइयों ये आज थोड़ा डिफरेंट इसलिए लाया हूँ मैं, जिससे किसान भाइयों के मन में जो परेशानी है ट्रैक्टर लेने को लेकर वो सारी आज क्लियर हो जानी है, मतलब ऐसे समझ लो ख़त्म हो जाने वाली है। वो कैसे, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि भाई कितने बीघे के जोता को कौन सा ट्रैक्टर लेना चाहिए अपने काम के हिसाब से। मतलब कहने का ये है कि जितनी ज़रूरत उसके हिसाब से ट्रैक्टर लो भाई। ये ना देखो कि पड़ोसी के पास पचास एच पी है तो मुझे साठ लेना है और साठ है तो सत्तर लेना है। ये चीज़ भाई दिमाग से निकाल दो। इसमें क्या हो रहा है, किसान जो है डाउन जा रहा है। भाई ये बात तो सही है, बड़ा काम सवाया करेगा, पर भाई वो सवाया खाएगा भी तो। भाई कौन से काम समय की कमी है तुम्हारे पास जो भाई तुम्हें ना आधे घंटे में जोत देता है इतना है। भाई तुमने ये लगाओ हिसाब, कीमत कितनी उसकी दी कंपनी को। तो आज उसी टॉपिक के ऊपर है। और जो ये अपना ट्रैक्टर है ये भाई बयालीस एच पी में आता है, दो सौ इकतालीस। अब इसकी भी कहानी बताऊंगा देख के भाइयों, जो सोनालिका के साथ भाई कहे ना कि सोनालिका की लीका ना रुकती है, मतलब लीकेज ना रुकती है, उसके ऊपर है। देख लो पहले, फिर पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताऊंगा मैं ट्रैक्टर में क्या बात हो रही। कह दें ना भाई कि जो किसान भाई हैं जिनका भैया का ट्रैक्टर है भाई, पच्चीस छब्बीस एकड़ के किसान हैं, वो ट्रैक्टर काम कर रहा है पच्चीस एकड़ में। अब आप समझ लो भाई हमारे यहाँ जो है डेढ़ सौ एक सौ साठ बीघे करीब बने हैं पच्चीस छब्बीस एकड़ में। तो उसके हिसाब से भाई एक लाइन में कह दूं तो ट्रैक्टर ऐसा समझ लो बच्चा है। वो क्यों? देखो पहला दौर था भाई हैरो और टीलर का, तो हैरो टीलर पे ट्रैक्टर में कोई कमी नहीं आती थी। हैरो भैया चौदह की लेता था किसान, टीलर नौ का लेता था, तो भाई राजा था। तो जितने जमींदार होते पहले वो सब जो है मैसी को यूज़ करे थे। भाई मैं किसी को टारगेट करके वीडियो नहीं बना रहा, कभी कुछ भाई एकदम दिल पे ले जाए जो मैसी वाले फैन है कि भाई तू ट्रैक्टर की बुराई कर रहा, बुराई नहीं कर रहा, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि कितने एचपी का ट्रैक्टर लो। ट्रैक्टर मैसी में भी बहुत आते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई कंपनी की कोई बात है। तो अब वो क्या थे, हैरो टीलर पर चलावे थे, तो हैरो टीलर पर भागा, स्लिप लिया ट्रैक्टर ना या कोई काम करा, ट्रैक्टर निकल के चला गया। अब क्या हो रहा, ट्रैक्टर चल रहा भाई रूटावेटर पे, ट्रैक्टर चल रहा भाई मल्चर पे, ट्रैक्टर से प्लाऊ भी चला रहे हैं, सब सोइलर भी चला रहे हैं। अब ट्रैक्टर की कुवत तो है भाई, वही वाली बात है, एक आदमी की कुवत थी दो रोटी की, अब वो उसे लगी बढ़िया, खवाने वाले ने मेहमानदारी में दो रोटी और रख दी, वो हिरस में चार खाई गया, तो भाई कहीं ना कहीं को तो मारेगा लीकेज, सुबह को जल्दी भागेगा उठ के। तो वही सी ट्रैक्टर के साथ हो रही है। अब ये ट्रैक्टर की शुरुआत बताता हूँ मैं। ट्रैक्टर है दो हज़ार तेरह मॉडल, तेरह में भाई जब हमारे गाँव में ट्रैक्टर आया भैया का तो भाई ऐसा लगा कि भाई हिरन है। लेके भी आ रहे थे ना तो शुरू शुरू में तो ऐसा समझ लो कि ट्रैक्टर ऐसा लग रहा था वह चपर के भाग का, खेत में भी चपर के भाग जाता, लिप्टिस के पेड़ में लग गया था टीलर से, चला रहे थे एक गाँव में। तो अब रूटावेटर जब से ट्रैक्टर पर यूज़ करा, तब से ट्रैक्टर चारों तरफ़ को भाई तेल फेंकने लगा। अब वो कहानी बताऊँ, भैया बता रहे थे, एक बार इससे चालीस बीघे ज़मीन जोती धान के लिए। चालीस बीघे रूटावेटर से जेल करनी आप लगा लो, अस्सी बीघे हो गई ज़मीन। अब भाई धान का जो काम चलता है, वो मई जून के आसपास चलता है। जून में के, जुलाई के फ़र्स्ट वीक में या जून के लास्ट वाले सप्ताह में धान लगते हैं। तो उससे पहले ज़मीन भाई तैयार करनी होती, रूटावेटर से, फिर टीलर से और फिर अपना उसमें पानी छोड़ के कादल कटती। तो जब ये ट्रैक्टर रूटावेटर पे चल रहा था तो अस्सी बीघे ज़मीन जोतने में भाई यहाँ से फ़िल्टर जो है लीक हो गए ट्रैक्टर के और ये वाली सील कट गई। अब सील कैसे कटी, उसके दो कारण हैं। एक तो भाई थोड़ी सी मैसी की भी कमी है कि मैसी का जो डीजल टैंक है वो कंपनी ने ऊपर दे रखा है इंजन के, तो भाई कितना ही आप उस पर हीट के वो लगा लो, जो पन्नी सी आवे है जिससे उस पर हीट ना पहुँचे टंकी पे, उसके बाद भी कहीं ना कहीं जब एक ऊपर से कवर दे दिया आपने तो हीट अंदर रहेगी। अब उस हीट की वजह से डीजल भी हीट होता है, गर्म हुआ वो फिल्टर में आया, तो जो फिल्टर की रबड़ थी ना भाई, अस्सी बीघे जोतने के बाद वो रबड़ जल गई। और जब भैया ने फिल्टर खुलवाए तो भाई फिल्टर की रबड़ पूरी कटी हुई थी। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, कुवत से ज़्यादा। अगर यही ट्रैक्टर पचानवे सौ होता, यही बहत्तर पचास होता, तो भाई हो सकता है कि वो समस्या ना आती। तो कहने का मतलब ये है कि भाई जो हंड्रेड प्लस जोता है, देखो ट्रैक्टर रखने के लिए साइड में आप कोई सा भी रख लो, एक सिलेंडर रख लो, दो सिलेंडर रख लो, तीन सिलेंडर रख लो, पर बड़े किसान को भाई पचास एचपी से ऊपर ही ट्रैक्टर लेना चाहिए। और जो रूटावेटर की खेती कर रहा है, रूटावेटर से मतलब खेती कर रहा है, उसे तो भाई पचास एचपी ट्रैक्टर प्लस चाहिए। आजकल क्या हो रहा, जो छोटे किसान है भाई वो तो ले रहे हैं साठ साठ सत्तर सत्तर एचपी, और जो बड़ा किसान है वो अभी भी लकीर का फकीर बना हुआ है, वो ही ट्रैक्टर चला रहा है ना भाई, इससे तो बढ़िया ट्रैक्टर है ही नहीं। तो मैं उन किसान भाइयों के लिए एक मैसेज बता दूं, देखो ट्रैक्टर में, पंप में, हर जगह से देखो इसकी सील अभी सर्विस करवाई थी, दोबारा से हो गया मामला। यहाँ से देख लो, ये ये वाली यहाँ की सील दोबारा डली हुई है भाइयों, पीछे कोई दिक्कत नहीं है, पीछे वाला हिस्सा बिल्कुल जैसा है वैसा ही है, पर यहाँ की समस्या क्यों नहीं खत्म हो रही, कुबस से ज्यादा भाइयों लोड पड़ रहा ट्रैक्टर पे। और इसकी वीडियो आपने मेरे चैनल पर देखी भी होंगी, बहुत सारी वीडियो बना रखी है मैंने इस ट्रैक्टर की। रूटावेटर सात फुटा भी यूज़ करें, छः फुटा भी यूज़ करें। अब छः फुटे में ये देखो, पहले एक लीकेज दिखा दूं मैं चारों तरफ से, देखो कितनी समस्या आ रही। बाकी ट्रैक्टर में कोई कमी नहीं, बाकी तो जैसा है ट्रैक्टर वैसा ही है, पर लीकेज की समस्या आ रही क्योंकि भाई ट्रैक्टर चलता ओवरलोड।
कुछ किसान कहेंगे कि भाई इतनी बीघे ज़मीन थोड़ी है जो ड्राइवर की बात है। देखो मैं एक बात बता दूं, ड्राइवर की कोई बात नहीं, ड्राइवर बस खाली तेल के असर डाल सकता, ऐसा ना ड्राइवर बैठ के सील काटेगा इसकी। तो ये सारा जो अंतर है वो ट्रैक्टर की कुव्वत से है। हाँ, एक चीज़ और बताता हूँ मैं। और भाई, और रही बात परफॉर्मेंस की, किस इम्प्लीमेंट पे, देखो टीलर पे इस ट्रैक्टर पे कोई दिक्कत नहीं आ रही, चाहे इससे जोत लो और 200-300 बीघे ज़मीन फालतू, टीलर पे अपनी पूरी परफॉर्मेंस दिखाता है अभी भी ट्रैक्टर, जैसे नो के कल्टीवेटर पे चलता। और भाई हैरो पे भी, ये लिफ्ट वाली हैरो, इस पे भी कोई समस्या नहीं आ रही, ट्रैक्टर बिल्कुल जस का तस काम करता है जैसा पहले करता था नया वाला। दिक्कत कहाँ खड़ी हो रही है? दिक्कत होती भाई रूटावेटर पे। ट्रैक्टर से एक तो चाल कम, भाई ट्रैक्टर के टायर भी तेरह के हैं। फिर दूसरी बात, ये ट्रैक्टर 1500 पे निकालता अपने 540 चक्कर, तो रूटावेटर पे अब वाला Massey थोड़ा सा ये जो 41 है रूटावेटर पे बेहतर परफॉर्मेंस करता, वो हमारे गांव में है ताऊ जी पे, वो 1800 पे निकालता, ये 1500 पे निकालता था। तो इस वजह से भी ट्रैक्टर जो है हाई आरपीएम पे चलाना पड़ता है, गरारी छोटी कर गए। तो भाई एक कारण ये भी है। पर भाई मैं एक कह दूं किसान भाइयों से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से लो ट्रैक्टर। फिर दोबारा से ये बात मैं बताना चाह रहा हूँ, किसी के भाई चक्कर में आके किसान भाई जो है ना भ्रमित होकर बड़ा ट्रैक्टर ले लें, कुछ अपनी ज़रूरत से छोटा ट्रैक्टर ले लें। तो अपनी ज़रूरत को पहचानो कि भाई हमें किस किस इम्प्लीमेंट पे चलाना। अब एक बात बताओ भाई, कुछ कंपनी प्रचार कर रही है कि भाई मुझे प्लाऊ पे चलाना ट्रैक्टर। अब एक बात बताओ भाई, अपने जब तुम्हें किसी चीज़ पे चलाना ही नहीं ऐसे हैवी इम्प्लीमेंट पे, तो तुम उस ट्रैक्टर का लेख के करोगे क्या? और भाई एक और बात बता दूं, अगर भाई 60 एच पी ट्रैक्टर ले रहे हो, 4 स्पीड लो, 3 स्पीड लो, 2 स्पीड ट्रैक्टर भाई बिल्कुल मत लो। जो बड़ा किसान है, आने वाला समय जो है वो 4 स्पीड का और 3 स्पीड का ही है। Low high medium A V C D, मतलब ये समझ लो 4 गियर, उसके हिसाब से ट्रैक्टर लो। Eight plus two gear box वाला ट्रैक्टर तो भाई बड़ा किसान धोरा ही मत जाओ। बाकी आपकी समझ है भाई, अगर जो चीज़ मैं बताना चाह रहा था किसानों को कि भाई अपनी ज़रूरत के हिसाब से ट्रैक्टर लो, अगर वो बात बढ़िया लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।